नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर महिपाल सिंह राठौड़ और आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे cotton के बारे में, स्पेसिफिकली kasturi cotton के बारे में। भारत सरकार ने एक ब्रांड लॉन्च किया है by the name of kasturi cotton, जो दुनिया भर में भारत की कपास को एक पहचान दिलाएगा, अलग ब्रांड के रूप में उसे बेचा जाएगा। तो cotton के प्रोडक्शन से रिलेटेड क्या फैक्ट्स हैं, भारत में इसकी क्या अहमियत है और एक नए ब्रांड की आवश्यकता क्यों थी, इन सभी बातों को हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो मुझे ट्विटर, फेसबुक या इंस्टाग्राम पर इस हैंडल पर फॉलो कर सकते हैं। मेरे सभी लेक्चर्स के पीडीएफ आपको इस टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। You have to search by this same ID, Mahipal Rathore on Telegram. IAS exam की तैयारी जो छात्र करना चाहते हैं उनके लिए StudyIQ एक स्मार्ट कोर्स लेकर आया है IAS exam के लिए। इस कोर्स में ना केवल आपको वीडियोस मिलेंगे पढ़ने के लिए, बल्कि उसके अलावा बहुत सारे फीचर्स हैं जो इस कोर्स को स्मार्ट बनाते हैं। इस कोर्स को आप अवेल कर सकते हैं हमारी ऐप पर, StudyIQ app डाउनलोड कीजिए और इस कोर्स के फीचर्स को आप देख सकते हैं। इस कोर्स पर ईएमआई ऑप्शन भी अवेलेबल है। 7 अक्टूबर 2020 के दिन यानी वर्ल्ड cotton डे के दिन भारत की टेक्सटाइल मिनिस्टर श्रीमती स्मृति ईरानी ने kasturi cotton का ब्रांड और लोगो लॉन्च किया है। और ये लॉन्च भारत के cotton के लिए एक बहुत बड़ा स्टेप है, एक मेजर स्टेप है, क्योंकि इससे अब एक ब्रांड मिल जाएगा भारत के cotton को। तो जिस प्रकार से आपने सुना होगा कि भारत के कुछ राइस वैरायटीज को बासमती राइस कहा जाता है, उसे दुनिया भर में मार्केट किया जाता है एज बासमती राइस, तो वो एक अलग पहचान देता है। उसी प्रकार से अब भारत की जो कपास है, cotton है, उसे kasturi cotton के नाम से दुनिया में बेचा जाएगा और ये उसका लोगो होगा। काफी सुंदर लोगो है, मुझे बहुत पसंद आया ये पर्सनली। अब इस ब्रांड के बारे में बात करने से पहले मैं थोड़ा सा आपको cotton क्रॉप के बारे में जानकारी देना चाहता हूं। आप सभी cotton का डेली इस्तेमाल करते हैं, कपड़े पहनते हैं, cotton के शर्ट्स, पैंट, इनफैक्ट जो हम बेडशीट्स यूज करते हैं अपने गद्दों पर, वो भी मोस्टली cotton की होती है। गद्दों में जो मटेरियल होता है वो भी अमूमन cotton होता है, रुई होती है। लेकिन ये cotton खेतों में दिखता कैसा है, तो ये कुछ इस प्रकार का नजर आता है cotton. Cotton प्लांट का साइंटिफिक नेम होता है गॉसिपियम हिर्सुटम, ये आप याद रखिएगा। अब गॉसिपियम जो ये जीनस है, इसके अंदर और भी कई सारी स्पीशीज होती हैं, लेकिन हिर्सुटम भारत में सबसे कॉमन है। दूसरी कुछ स्पीशीज के नाम आपको बता देता हूं, आप चाहें तो ऐड कर सकते हैं, लिख सकते हैं अपने नोट्स में। आर्बोरियम, हर्बेसियम, ये कुछ और कॉमन cotton प्लांट्स की स्पीशीज हैं। भारत में cotton एक खरीफ क्रॉप है, इसको टेम्परेचर चाहिए 21 से 30 डिग्री के बीच में और रेनफॉल चाहिए 50 से 100 सेंटीमीटर। तो आप समझ सकते हैं कि ये मोस्टली जो भारत का एरिड या सेमी एरिड टाइप एरिया है वहां पर भी ये पौधा उग सकता है। इसको बहुत ज्यादा बारिश की आवश्यकता नहीं है, ओके डिसेंट सी बारिश इसे चाहिए। मेन इसकी रिक्वायरमेंट होती है ब्लैक सॉइल या फिर रेगर मिट्टी भी जिसे हम कहते हैं, तो रेगर सॉइल या ब्लैक सॉइल इसकी आवश्यकता है। और इसीलिए ये जो डेक्कन प्लेटू वाला एरिया है जहां ब्लैक सॉइल मिलती है वहां पर सबसे बेस्ट ग्रो करता है, specially in the areas of Maharashtra, Gujarat, Madhya Pradesh. यहां पर cotton की खेती बहुत अच्छे से करी जा सकती है। हालांकि और भी कई जगह होती है, but these are the best ideal conditions. Okay, तो cotton का जो प्लांट है इसको छह से आठ महीने लग जाते हैं मैच्योर होने में, और उसके बाद इसके जो सीड्स हैं उसके आसपास ये फाइबर नेचुरली बन जाता है। और ये फाइबर होता क्या है मटेरियल, ये भी लिख लेना है, एग्जाम में कभी पूछा जा सकता है, सेल्यूलोज होता है ये। तो ये सेल्यूलोज के जो फाइबर हैं ये इसके बीज के चारों तरफ बनाते हैं और इसी को प्लक किया जाता है, इसको खेतों से निकाला जाता है इस तरह से। काफी, अ, ये मेहनत का काम है, इट्स हार्ड मैनुअल लेबर, इसको हाथ से ही निकाला जा सकता है, कोई मशीन्स नहीं आती है ये काम करने के लिए। तो इसे पूरे दुनिया में लोग हाथों से निकालते हैं और इस तरह से इकट्ठा करते हैं। फिर होती है इसकी सफाई, क्योंकि इसमें फाइबर्स में कुछ कचरा भी होता है, कंटेमिनेटेड होता है, अ, ओपन एनवायरनमेंट है, तो वो कचरा जो है वो हाथ, उसको हाथ से साफ किया जाता है। अगेन बहुत ही मैनुअल इंटेंसिव काम है ये, तो इसमें से कचरा साफ करके कंटेमिनेशन कम करना। फिर उसके बनाए जाते हैं cotton बेल्स। तो अब ये भारत में टर्म इतना यूज होता नहीं है, यूएस का टर्म है cotton बेल्स। तो उसे इकट्ठा करके बहुत बड़े-बड़े पैकेट्स में कंप्रेस करके cotton को, अ, इस cotton को बेल्स में बनाकर शिप किया जाता है, ट्रांसपोर्ट किया जाता है। उस cotton से आगे बनाए जाते हैं cotton थ्रेड्स, जो काम अब मोस्टली मशीनों से होता है, पहले हाथ से होता था। तो हालांकि अब तो ये काम पूरा मशीनों से होता है, लेकिन पहले ये काम हाथ से करना पड़ता था। तो जो गांधी जी चरखा चलाते थे वो यही काम करते थे। ओके, तो ये जो फाइबर है इसको या तो यार्न में या फिर थ्रेड में कन्वर्ट किया जाता है, और जैसा कि मैंने आपको अभी मशीन से बताया वो थ्रेड से टेक्सटाइल बन जाते हैं वीविंग करके, और इसी टेक्सटाइल को आप और हम खरीदते हैं एज, uh, शर्ट्स, एज पैंट्स। तो ये cotton की जितने भी आपको ऑनलाइन शॉपिंग में सब नजर आते हैं शर्ट पैंट, इसका ये पूरा प्रोसेस है। तो मैंने सोचा आपको बता दूं। इस पर फिर कलरिंग होती है, फिर इसमें फैशन डिजाइनर अपना इनपुट्स डालते हैं और इसका प्राइस बढ़ जाता है, और फिर आप इस तरह के कपड़े पहनकर जाते हैं बाहर। तो cotton से एक सबसे इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट जो निकलता है वो है फाइबर, जिसका सबसे ज्यादा यूज दुनिया में है एज टेक्सटाइल। और उसके अलावा भी कुछ यूज हैं, जैसे इससे ऑयल निकलता है, cotton ऑयल होता है, या फिर एनिमल फीड के रूप में भी ये काम लिया जा सकता है। तो ये cotton के इस्तेमाल है। अब भारत में अगर हम cotton प्रोडक्शन की बात करें तो इंडिया में कपास सबसे प्रमुख कमर्शियल क्रॉप्स में से एक है। कमर्शियल क्रॉप्स वो क्रॉप्स होती हैं जिसको किसान मेनली पैसा बनाने के लिए उगाते हैं, उसको खुद कंज्यूम नहीं करते हैं। cotton ऑब्वियसली कोई खाया नहीं जा सकता, तो उसको बेचा जाता है, उससे पैसा आता है, तो वो कमर्शियल क्रॉप है, भारत का सबसे प्रिंसिपल कमर्शियल क्रॉप है। इस पर डायरेक्टली लगभग 60 लाख किसान निर्भर हैं। Six, six million cotton farmers हैं इंडिया में, और cotton का जो एवरेज प्रोडक्शन है भारत में वो है 6 मिलियन टन। ये मतलब रिसेंट प्रोडक्शन है, 6 million ton cotton every year, जो दुनिया का 23% है। ऑलमोस्ट 1/4 cotton दुनिया का भारत में प्रोड्यूस होता है। और अगर हम ऑर्गेनिक cotton की बात करें, दैट इज हाफ, 51%, क्योंकि बहुत सारी हाइब्रिड वैरायटीज भी आ चुकी हैं। जो मैंने आपको वैरायटी बताई थी, वो स्पीशीज बताई थी, वो सारी नेचुरल वैरायटीज हैं, लेकिन अब hybrid cotton आ चुकी है तो वो दुनिया में कई जगह इस्तेमाल होती है, भारत में भी होती है। तो ऑर्गेनिक cotton में हम ऑलमोस्ट आधा प्रोडक्शन देते हैं दुनिया को, और ओवरऑल cotton में 23%।
तो याद रखिएगा, भारत दुनिया का सेकंड लार्जेस्ट cotton प्रोड्यूसर है, लार्जेस्ट कंज्यूमर है, सबसे ज्यादा टेक्सटाइल का इस्तेमाल या खपत हम करते हैं। हमारी आबादी इतनी बड़ी है, हम कपड़ा बहुत खरीदते हैं, तो हमारा कंजम्पशन दुनिया में सबसे ज्यादा है। और तीसरा लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है भारत दुनिया में cotton का। तो हम third largest exporter, largest consumer और सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर हैं। तो दुनिया के तीन टॉप कंट्रीज आपको याद होने चाहिए cotton प्रोड्यूसिंग कंट्रीज कौन से हैं। नंबर वन पे है चाइना, सेकंड पे है इंडिया और थर्ड पे है यूएस। बेसिकली देखो, चाइना और यूएस प्रोडक्ट इतने टॉप पर इसलिए हैं क्योंकि वहां की जो यील्ड है वो बहुत ज्यादा है। हमारे यहाँ पर जो cotton की यील्ड है, यानी कि प्रति हेक्टेयर जितने किलोग्राम कपास उगती है, वो थोड़ा सा कम है। चाइना और यूएस में वो वैल्यू ज़्यादा बढ़ जाती है, इंटेंसिव प्रैक्टिसेस वहां पर शुरू हो गई हैं, तो इसीलिए भारत थोड़ा सा पिछड़ जाता है। बाकी एरिया भारत में बहुत है cotton कल्टीवेशन के अंदर। अगर हम स्टेट्स की रैंकिंग की बात करें तो पहले महाराष्ट्र टॉप पर रहा करता था, लेकिन अभी पिछले कुछ सालों का ट्रेंड है कि गुजरात सबसे आगे बढ़ चुका है। गुजरात भारत का नंबर वन स्टेट है cotton प्रोडक्शन में, second Maharashtra, third Telangana, fourth Andhra Pradesh, fifth Rajasthan. अब देखो, ये रैंकिंग्स हर साल चेंज होती हैं, तो आपको अप टू डेट रहना पड़ेगा, लेकिन ये लेटेस्ट है जो मैं आपको बता रहा हूँ दो हज़ार अठारह उन्नीस के तक के जो डेटा अवेलेबल होते हैं उसके आधार पर। 2018 का जो गवर्नमेंट डेटा अवेलेबल है उसके अनुसार आप देख सकते हैं गुजरात नंबर वन पर है, सेकंड पे महाराष्ट्र है, थर्ड पर तेलंगाना है। टॉप फाइव नहीं तो कम से कम टॉप थ्री याद रख लो, वही आपके लिए बहुत होगा। अब बात करते हैं ब्रांडिंग की। अब ये kasturi cotton ब्रांड देने की आवश्यकता क्यों पड़ी? देखिए, भारत का जो cotton है प्रोडक्शन बहुत हाई है, लेकिन हमें इंटरनेशनल मार्केट में उतना पैसा नहीं मिल पाता, हमारे cotton को प्राइसेस अच्छी नहीं मिल पाती। कारण क्या है कि हमारे यहाँ का जो cotton है उसके फाइबर्स में कंटेमिनेशन बहुत होता है, यानी कि उसमें दूसरी चीजें मिली हुई होती हैं जो उसकी क्वालिटी को थोड़ा डाउन ले आती हैं। और कंपेयर टू चाइना और यूएस, भारत के जो फाइबर्स हैं उसको पुअर क्वालिटी कंसिडर करके उसका रेट डाउन हो जाता है। तो अब अगर kasturi cotton नाम से ब्रांड होगा तो कोई भी kasturi cotton ब्रांड का इस्तेमाल तभी कर सकता है जब वो कुछ सर्टन स्टैंडर्ड्स को पूरा कर रहा है। तो स्टैंडर्डाइजेशन और सर्टिफिकेशन प्रोसेस आएगा और इससे क्या होगा, जो भी दुनिया में खरीदार है अगर वो kasturi cotton का लोगो देखेगा तो ही will be happy कि ये स्टैंडर्ड सर्टिफाइड cotton है और इसका अच्छा प्राइस हमें मिल जाएगा। तो उससे होगा ये कि हम हाई वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स बना सकते हैं और एक्सपर्ट्स का ऐसा मानना है कि कम से कम पांच परसेंट एक्स्ट्रा प्राइस मिलेगा और पांच परसेंट बहुत होता है। आपको लग रहा होगा पांच परसेंट कम है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। जहां मार्जिन एक या दो परसेंट होते हैं वहां five percent is a huge margin. तो फाइव परसेंट premium जो आपको पैसा मिलेगा उससे अल्टीमेटली फायदा भारत के किसानों को होने वाला है। और सरकार ने ये कहा है कि kasturi cotton ब्रांड जो है वो whiteness, brightness, softness, purity, lustre, uniqueness और इंडियननेस को दिखाएगा। बहुत अच्छे वर्ब्स हैं, I really like this line. लेकिन सवाल यह है कि ये सर्टिफिकेशन करेगा कौन? तो देखो, सर्टिफिकेशन के लिए agricultural and processed food products export development authority APEDA, जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अधीन काम करती है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल के अधीन नहीं है, ministry of commerce and industry के अधीन है। ये एक सर्टिफिकेशन सिस्टम जल्द ही स्टार्ट करने वाला है, तो जब भी वो स्टार्ट होगा उसके बारे में भी आपको हम जानकारी दे देंगे। इसमें मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल के साथ कोलैबोरेट जरूर कर रहे हैं, लेकिन क्वेश्चन यहां पर यही बनेगा कि एपेडा किस मिनिस्ट्री के अधीन आता है, तो वो याद रखना कॉमर्स मिनिस्ट्री है।
अब यहाँ पर cotton से जुड़ा हुआ एक और इंपॉर्टेंट पीएसयू है जिसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए, that is cotton corporation of India. सन 1970 में इसकी स्थापना करी गई थी। ये एक मिनी रत्न कंपनी है और इंटरेस्टिंगली इसका हेडक्वार्टर दिल्ली में ना होकर, मुंबई में भी ना होकर नवी मुंबई में है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखना, cotton कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर नवी मुंबई में है। इस कंपनी का या इस पीएसयू का काम क्या है? देखो, सबसे मेन काम इसका यह है मिनिमम सपोर्ट प्राइस ऑपरेशंस को चालू रखना। बेसिकली जो सरकारी खरीद होती है कपास की भारत में, वो सीसीआई करता है, ठीक है, एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री नहीं करती है, टेक्सटाइल मिनिस्ट्री के अधीन ये आता है cotton कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, और ये खरीद करता है सरकारी खरीद एमएसपी पर। इसके 430 प्रोक्योरमेंट सेंटर्स हैं, जितने भी बड़े-बड़े शहर हैं वहां पर इसके प्रोक्योरमेंट सेंटर्स हैं। और सरकार को सीसीआई के थ्रू प्रोक्योरमेंट क्यों करना पड़ रहा है? क्योंकि भारत में एक प्रॉब्लम यह है कि जो प्राइवेट बायर्स हैं वो सरकारी एमएसपी के अनुसार cotton की खरीद नहीं करते हैं। तो ये रीजन है कि सीसीआई बहुत बड़े लेवल पे ऑपरेशन चलाता है। इनफैक्ट भारत का 1/3 cotton सीसीआई खरीदता है। आप इमेजिन कीजिए, एक तिहाई cotton का जो प्रोडक्शन है वो एक पीएसयू खरीद रहा है। अब इस सीसीआई ने एक मोबाइल ऐप जारी किया है, कॉट एलआई। तो ये नाम याद रखना काफी इंपॉर्टेंट है। कॉट एलआई ऐप जारी किया गया है जिस पर लेटेस्ट जानकारी मिलेगी किसानों को, जैसे कि weather conditions, crop situation, best farm practices क्या है, एटसेट्रा, प्राइसेस के बारे में भी जानकारी मिलेगी। तो कॉट एलआई नाम की ये ऐप है। अब जाते जाते कुछ दो पॉइंट मैं आपको बता रहा हूं। वर्ल्ड cotton डे का जिक्र किया था मैंने, 7 अक्टूबर को वर्ल्ड cotton डे होता है और इसकी शुरुआत 2019 में ही करी गई है। तो 2020 वाला जो था that was just the second world cotton day, और इसमें थीम होती है द फाइबर दैट मूव्स मी। ये इस साल की थीम थी, the fibre that moves me. और ये, अ, इनिशिएटिव किसका था? बेसिकली अफ्रीकन कंट्रीज हैं जिनमें cotton प्रोडक्शन काफी अच्छा है, बेनिन, बर्किना फासो, चैड और माली, इन्हें cotton फोर भी कहा जाता है। इनके इनिशिएटिव पर वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन ने 7 अक्टूबर को वर्ल्ड cotton डे मनाने का निर्णय लिया था। तो याद रखिएगा, world cotton day is on seventh of October. इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। Thank you very much for watching this. Have a great day.